इस लेक्चर की शुरुआत करेंगे उसके पहले आप ये वीडियो देखिए।
जी इतना खतरनाक टिड्डियों का दल। ओ वाहिगुरू वाहिगुरू जी वाहिगुरू जी।
They're going somewhere else. They'll actually come on the balcony once.
ये क्लिप्स थी आज की, आज के शाम की, आज के दिन की। लोकस्ट का जो अटैक है, लोकस्ट का जो स्वार्म है, आपके दिल्ली के अराउंड पंजाब में, Haryana में, इनफैक्ट गुड़गांव में भी पहुंच गया है। उसी की ये क्लिप्स थी जो ट्विटर पे आई थी, मैंने आपको दिखाई हैं। ये लोकस्ट का जो इशू है ऑलमोस्ट काफ़ी सालों बाद जो है पिछले साल भारत में आया है और वहीं से जो है सारे डेवलपमेंट्स हो रही हैं, अलग-अलग states में ये जा रहे हैं। इनफैक्ट जब अर्बन एरिया में जा रहे हैं तो हम जो है पूरे एक साल में लोकस्ट वाले अटैक में, भारत में जो अटैक हुआ उसको क्या-क्या हुआ है वहाँ पे, सारी चीज़ों को समझेंगे, हिस्टोरिकल एस्पेक्ट भी देखेंगे, इंडियन गवर्नमेंट एजेंसी जो है इसमें इन्वॉल्व जो है locust attack को रोकने के लिए वो देखेंगे, कैसे रोकते हैं, सॉल्यूशन क्या है वो देखना है, और ये भी देखना है कि इनकी ऑरिजिन कहाँ है, ये आए कहाँ से हैं। लास्ट में ये भी देखना है कि ये जाएंगे कहाँ, है ना। ये सारी चीज़ों का जो है हम डिस्कशन करेंगे और ये लेक्चर जो है हमारा एक कंप्लीट ओवरव्यू होगा पूरे लोकस्ट इशू का, और इसके बाद आपको कोई भी न्यूज़पेपर आर्टिकल कोई भी जो है देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो पहला तो हमारा इंट्रोडक्शन ये होगा कि लोकस्ट होता क्या है। लोकस्ट का मतलब ले लो कस्ट नहीं है, ओके, ये इंग्लिश का वर्ड है, हिंदी में इसको टिड्डा बोलते हैं, राइट। देखिए कीड़ों का एक समूह होता है उसको ग्रास हॉपर्स बोलते हैं। इसमें कई सारी स्पेसीज होती हैं। ग्रास हॉपर जो कि जनरली मतलब ग्रास वगैरह पे डिपेंड करते हैं, कूदते फांदते हैं, जैसे कि हम लोग कूदते फांदते हैं अपने रिजल्ट वगैरह के आसपास में, तो उसी तरह ये देखिए लोकस्ट है, ये भी तैयार है कूदने के लिए कहीं। तो यही जो होता है ग्रास हॉपर, उसी में एक ग्रुप है उसको बोलते हैं लोकस्ट। लोकस्ट के देखिए आपके जो India में स्पेसीज पाए जाते हैं, ऐसे तो कई सारी स्पेसीज हैं, इंसेक्ट जो है पूरे एनिमल किंगडम में सबसे ज़्यादा स्पेसीज इंसेक्ट की होती है। चार स्पेसीज जो है India में पाई जाती हैं, आपको चारों नहीं जाननी है, आपको एक जाननी है जो कि डेजर्ट लोकस्ट है, जिसका कि नाम यहाँ पे बड़ा सा मुश्किल सा है, हिंदी मीडियम को दिक्कत होगी लेकिन ट्राई करूंगा, स्किस्टोसेरा ग्रेगारिया। स्किस्टोसेरा ग्रेगारिया जो है डेजर्ट लोकस्ट को बोलते हैं। नाम से ही पता चल रहा होगा इसकी जो रिप्रोडक्शन वगैरह होगी वो सेमी एरिड या एरिड कंडीशन में होगी, डेजर्ट में होगी। इनफैक्ट आया है आपके राजस्थान में Pakistan के डेजर्ट से, इसी कारण क्योंकि ये डेजर्ट में जो है पलता और फलता फूलता है, लेकिन बाद में इसको खाने के लिए जो है ग्रीन वेजिटेशन चाहिए होती है, तो ये हर जगह घूम रहा है भूख में, तलाश में। तो स्किस्टोसेरा ग्रेगारिया जो आप नाम देख रहे हैं, तो यहाँ पे देखिए ग्रेगारिया लिखा हुआ है। आपको पता होगा कि ग्रेगारिया जो मतलब होता है ना, ग्रेगारिया जो वर्ड है वो ग्रेगारियस से लिया हुआ है। ग्रेगारियस का मतलब होता है समूह में रहना। तो आप जो इनके समूह को देखते हो कि एक साथ तो ढेर सारे जो है मिलियंस ऑफ लोकस्ट जो उड़ते हैं, तो उसी को हम लोग जब इंसेक्ट एक साथ बहुत सारे समूह में ग्रुप में उड़ते हैं तो ऐसे ग्रुपिंग को हम लोग स्वार्म बोलते हैं। तो इसीलिए न्यूज़पेपर में बार बार ये आ रहा है कि लोकस्ट स्वार्म आया है, लोकस्ट स्वार्म आया है गुड़गांव में, क्योंकि स्वार्म का मतलब ही होता है a flying group of insect, जो कि बहुत बड़ा ग्रुप हो, हज़ारों हो, लाखों हो उसमें। पहले के लोग तो ये बोलते थे कि सूरज की रोशनी ढक जाती थी, जो कि थोड़ा सा मतलब मिसनोमर है, ऐसा कुछ नहीं होता था। तो स्किस्टोसेरा ग्रेगारिया समझ गए आप, ग्रेगारिया नाम क्यों है? ग्रेगारियस नेचर है इनका, ग्रुप में रहते हैं। बचपन से तो छोटे अकेला हर कोई होता है, लेकिन बाद में जो है ग्रुपिंग कर लेते हैं। दूसरे बाकी सारे जो स्पीसीज हैं आपको जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि India हो या इंटरनेशनल लेवल पे हो, ये जो डेजर्ट लोकस्ट या स्किस्टोसेरा ग्रेगारिया है वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसी के स्पेसीज सबसे ज़्यादा हैं, इसी की जो है सॉरी नंबर सबसे ज़्यादा है और यही सबसे ज़्यादा जो है क्रॉप वगैरह पे अटैक करता है। देखिए इनका जो नाम से आपको पता चल रहा होगा कि ये जो है डेजर्ट लोकेशन में रहेंगे, रिप्रोडक्शन करेंगे, कि उसका नाम ही है डेजर्ट लोकस्ट। वहीं ब्रीड करेगा सेमी एरिड या डेरे ये डेजर्ट रीजन में। और इनको अंडे देने के लिए, लेइंग एग्स के लिए इनको एक ओपन ग्राउंड की जरूरत होती है। आप सोचो ओपन ग्राउंड ज़्यादा वेजिटेशन वाली जगह में मिलेगा या डेजर्ट वाले में मिलेगा? तो डेजर्ट वाले में मिलेगा। तो ब्रीडिंग वगैरह जो होगी डेजर्ट एरिया में होगी, लेकिन खाने के लिए इनको चाहिए क्या? वेजिटेशन। तो जनरली आपके कौन से India के कौन से लोकेशन में ये ब्रीड करेंगे, आप खुद सोचो। राजस्थान में ब्रीड करेंगे, और आप ये सोचो कि इंडो गैंजेटिक प्लेन में ब्रीड करेंगे क्या, गोदावरी डेल्टा में करेंगे क्या ब्रीड, कावेरी में करेंगे क्या? नहीं, ये राजस्थान के डेजर्ट के अराउंड जो है ब्रीड करते हैं, क्योंकि उनको सेमी एरिड या एरिड कंडीशन चाहिए होती है और ओपन स्पेस होना चाहिए ताकि ये ढेर सारे अपने जो है अंडे दे सकें। मैंने बोला a group of insects flying together is known as swarm. तो स्वार्म में कितने होते हैं? जनरली 40 टू 80 मिलियन अडल्ट्स होते हैं स्वार्म में, और ये पूरा जो स्वार्म है, इनका जो ग्रुप है, ऑलमोस्ट एक दिन में 150 किलोमीटर यह ट्रेवल कर सकता है। आप सोचिए, आप नहीं ट्रेवल कर सकते इतना। तो ये क्या है, इनकी नीड क्या है, खाते क्या है? देखिए लीव्स हुआ, फ्लावर्स हुआ, फ्रूट्स हुआ, सीड्स हुआ, बार्क हुआ, ग्रोइंग पॉइंट्स हुए, ये सारे जो है प्लांट की चीज़ें खाते हैं। लेकिन इतना ही नहीं है कि प्लांट को खाते हैं, प्रॉब्लम ये है कि जब मिलियंस ऑफ लोकस्ट एक साथ बैठेंगे, ऐसे तो फुदक्कू सा है, छोटा सा है, लेकिन अगर मिलियंस ऑफ आपके लोकस्ट अगर प्लांट पे बैठेंगे तो कहीं ना कहीं एक प्लांट पे भी कम से कम 50 60 100 बैठेंगे, तो उनका जो इतना ज़्यादा वेट हो जाएगा एक प्लांट पे कंसंट्रेटेड, सो उससे भी जो है आपका प्लांट डैमेज हो जाता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। और जब स्पेसीज की हमने पूरी डिटेल जान ली तो अब ये देखते हैं कि क्या ये फर्स्ट टाइम है जो India में लोकस्ट का अटैक हुआ? नहीं, हिस्ट्री है। आप अगर बात करें 1926 1931 का प्लेग साइकिल, यहाँ पे प्लेग मतलब वो बीमारी नहीं है, बीमारी नहीं है वो, ये लोकस्ट का जो अटैक होता है उसको भी लोकस्ट प्लेग साइकिल हम लोग बोलते हैं। तो 1926 1931 की बात करें आज़ादी के पहले, तो 10 करोड़ का क्रैप क्रॉप उन्होंने उस टाइम पे डैमेज कर दिया था। उसके बाद 1940 में आया, 1949 55 में लोकस्ट के प्लेग साइकिल चले।
और वहाँ पे दो दो करोड़ का जो है लॉस हुआ। बाद में फिर 50 लाख का लॉस हुआ हमें कब, 1959, 1962 में। देखिए 1962 के बाद कोई मेजर जो locust attack है, प्लेग साइकिल नहीं हुआ India में, लेकिन हाँ थोड़े मोड़े जो लार्ज नंबर के अटैक हैं वो 1978 में और 1993 में हो चुके हैं। 1993 में जो है एक लार्ज स्केल का India में locust attack हुआ था। जनरली इनका सीजन क्या होता है, ऐसे तो ये बहुत सालों बाद आया है, लेकिन एक जो वल्नरेबिलिटी है India की कब है, मानसून के जस्ट बिफोर ये आते हैं। मानसून के जस्ट बिफोर, अभी जो जून वगैरह चल रहा है यही उनका जो है आइडियल टाइम है। आते कहाँ से हैं? जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, वहाँ तो आप जानते हैं ना हॉर्न ऑफ अफ्रीका में कई सारी कंट्रीज हैं। उसके अलावा उसके सामने जो अरेबियन पेनिनसुला है वहाँ इनका ओरिजिन होता है। और इसके बाद ये हज़ारों किलोमीटर उड़ के जो है Pakistan के एरिया में आते हैं, ईरान के एरिया में आते हैं, और लास्ट में अगर इनको मौका मिला, फेवरेबल कंडीशन मिली, तो India में भी एंट्री मारते हैं, जो कि इन्होंने बहुत साल फाइनली मारी है। लेकिन आए हैं अरेबियन पेनिनसुला और हॉर्न ऑफ अफ्रीका से इनका ओरिजिन है। ये तो हिस्टोरिकल थिंग्स थी। अब चलते हैं कि रिसेंट केस क्या हुआ है। देखिए 1997 के बाद ये फर्स्ट टाइम है जो India में आपका स्वार्म रिपोर्ट हुआ है इसका लोकस्ट का। ये इस साल की बात नहीं है, last year ही हुआ था, last year से शुरुआत हुई है। In India locust are normally sighted during, मैंने आपको बोला कि July October along the Pakistan border, Pakistan Rajasthan के बॉर्डर पे ये July से October के सीजन में आते हैं। और last year आपका जो Western Rajasthan है एकदम Pakistan से सटा हुआ और थोड़ा सा Northern Gujarat है, वहाँ ये आए थे और थोड़े बहुत जो है आपकी रबी की क्रॉप थी उसको डैमेज किया था। लेकिन फाइनली ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि ये लोग जो है Jaipur, Gwalior, Morena जो कि मध्य प्रदेश में है, Sheopur, ये जगहों में पहुंच गए। इतना अंदर नहीं आते थे। इनफैक्ट महाराष्ट्र के Amravati में और Nagpur में और Wardha में भी चले गए, जो कि जहां पे लोकस्ट का अटैक नहीं होता, तो बहुत काफ़ी ईस्टवर्ड मूव कर गए हैं। ये ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि राजस्थान के एरिया में देखिए क्रॉप वगैरह थी नहीं। अब इनको भूख लगी थी, इनको रिप्रोडक्शन के पहले ऑलमोस्ट अपनी बॉडी के वेट का बराबर का सामान खाना पड़ता है, तभी उनकी रिप्रोडक्शन ठीक से होती है। और ये इनका रिप्रोडक्शन का सीजन है मानसून वगैरह का, तो इनको खाने पीने की ज़रूरत थी। तो ये जो green cover के लिए ईस्टवर्ड मूव किया इन्होंने, इसीलिए आप देख रहे हैं कि महाराष्ट्र और इनफैक्ट आप तो बोल रहे हैं कि बिहार वगैरह में भी शायद पहुंच जाएं। और साथ में यही भी बात है कि इनका उड़ने का कैपेसिटी 150 किलोमीटर जो है वो विंड से भी लिमिट होता है। अगर विंड इनकी फेवरेबल है तो ये काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस जो है कवर कर लेते हैं। ये लोकस्ट का अटैक अभी तो सुन रहे हैं गुड़गांव में, लेकिन आ गया था या मई से ही आ गया था, तो अर्ली अराइवल क्यों हुआ ये समझिए। सबसे पहले आप ये समझिए कि इनकी ओरिजिन जो हुई है, आपको मैंने बताया अरेबियन पेनिनसुला और जो आपका हॉर्न ऑफ अफ्रीका है वहाँ पे इनकी ओरिजिन है, वहीं ये ब्रीड करते हैं, शुरुआत वहीं से होती है। वहाँ पे क्या हुआ था, साइक्लोनिक स्टॉर्म आए थे जिनके कुछ नाम है मेकुनु, लुबन, आपको जानने की जरूरत नहीं है। ये ओमन और यमन में आए थे 2018 में, 2018 में दो साल पहले। वहाँ से क्या हुआ, ये साइक्लोनिक स्टॉर्म जो है तो कई सारा जो डेजर्ट का ट्रैक था, डेजर्ट की जो जगह थी, वहाँ बहुत सारे लेक बन गए, पानी से भर गया है ना। अब पानी से जैसे ही भरा, लोकस्ट की वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्रीडिंग होने लगी और वो ब्रीडिंग जो है 2018 से 2019 तक बहुत ज़्यादा हुई, तो बहुत ज़्यादा लोकस्ट पैदा हो गए। अब उनको भूख लगी, उनको खाने की ज़रूरत है।
यहाँ से हॉर्न ऑफ अफ्रीका, यमन, ओमन से होते हुए ये क्या करते हैं, ईरान जाते हैं, साउदर्न ईरान, फिर Pakistan के बलूचिस्तान प्रोविंस में जाते हैं, खैबर पख्तूनख्वा में जाते हैं। और ये सब जो हुआ था मार्च अप्रैल में हुआ था। उसके बाद ये मूव करके आपके India वगैरह के लोकेशन में आने लगे। इनफैक्ट आपका जो ईस्ट अफ्रीका है, ईस्ट अफ्रीका मतलब हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अराउंड इतनी ज़्यादा ब्रीडिंग क्यों हुई, क्योंकि वहाँ पे अक्टूबर नवंबर में वेटेस्ट रेनफॉल था ओवर फोर डिकेट्स, चालीस साल में सबसे ज़्यादा बारिश हुई थी आपके हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अराउंड, इसीलिए लोकस्ट की वहाँ पे बहुत ज़्यादा ब्रीडिंग हुई। दूसरा ये जो मैंने आपको साइक्लोन बताया आपके ओमन और यमन के अराउंड, इसीलिए बहुत ज़्यादा ब्रीडिंग हुई थी। ये सारे रीजन है, पानी बहुत ज़्यादा हो गया। आउटलुक ने एक बड़ा अच्छा सा मैप निकाला था, देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका और यमन, यहाँ पे इनकी ओरिजिन है। हॉर्न ऑफ अफ्रीका से यमन चले या यमन से भी ओरिजिन हुआ, ये टेड्डा देखिए चला आपका, फिर ये ईरान जाएगा, ईरान से यहाँ पे जुड़ा हुआ है आपका बलूचिस्तान प्रोविंस Pakistan का, वहाँ जाएगा। और वहाँ से देखिए आपके राजस्थान में एकदम वेस्टर्न एरिया में आए पहले बाड़मेर और जैसलमेर में, उसके बाद India के सारे लोकेशन में ऐसे ऐसे ये धीरे धीरे फैल रहा है। पंजाब गया है, महाराष्ट्र गया है, गुजरात गया है, अभी Delhi के अराउंड भी आ गया है, Haryana भी गया है, गुड़गांव में। Pakistan में देखिए दो लाख छियालीस हज़ार हेक्टेयर्स ऑफ कॉटन क्रॉप को इन्होंने थ्रेटन किया था, पूरा खत्म नहीं किया था, थ्रेटन किया था, उसमें काफ़ी लॉस भी हुआ है। राजस्थान पहुंचने के लिए पूरा इन्होंने 2500 किलोमीटर कवर किया, क्योंकि 150 किलोमीटर तो एक ही दिन में कर लेते हैं। और इनका मल्टीप्लिकेशन देखिए, इतनी फास्ट ब्रीडिंग होती है कि अपने पॉपुलेशन का ये लोग 16 टू 20 टाइम्स अचीव कर लेते हैं तीन मंथ में। आपको कितना लगता है, एक इंसान पैदा होने में नौ महीने लगते हैं, यहाँ इनको पूरे पॉपुलेशन ही जो है सोलह से बीस गुना करने में तीन महीने में ही कर लेते हैं। बहुत फास्ट है ये। वो तो इंटरनेशनल मैप था कि India में कैसे है। जब India में एक बार एंट्री हो जाती है तो ये देखिए इनके स्वार्म हैं, है ना, यहाँ थोड़ी बहुत ब्रीडिंग हुई किनारों पर शुरुआत, अब ये यहाँ से फैलना शुरू किया। अब देखिए मध्य प्रदेश गए, आपको बताया Gwalior वगैरह गए थे, यहाँ पे Gwalior है आपका मध्य प्रदेश का। उसके बाद धीरे धीरे ये इधर भी मूव कर रहे हैं। आप देखिए Haryana, ये Haryana पहुँच गए हैं, गुड़गांव अभी अभी आए हैं। थोड़ा बहुत यहाँ से देखिए जो पंजाब चले गए, तो आपको मैंने वीडियो दिखाया तो आपको पंजाबी आवाज़ भी सुनाई दे रही होगी। धीरे धीरे ये माना जा रहा है कि आपके ये बिहार झारखंड के एरिया में भी चले जाएंगे, इनफैक्ट जाने लगे हैं। तो ईस्टवर्ड मूव क्यों कर रहे हैं, इसके दो रीज़न है। पहला तो ये रीज़न है कि आपके India में हैवी रेनफॉल हुआ था आपके मार्च और अप्रैल में। हैवी रेनफॉल जैसे ही हुआ आपके स्प्रिंग सीजन में मार्च एंड अप्रैल में, इनकी ब्रीडिंग के लिए यहाँ पे बहुत जगह जो मिल गई आपके India में, राजस्थान वगैरह के एरिया में। साथ ही साथ आपके India में उस टाइम पे दो स्ट्रांग वेस्टर्ली विंड बही थी, उसके कारण भी जो है इनको एक फ्लो मिल गया, एक स्पीड मिल गई। ये वेस्टर्ली विंड्स कहाँ से आई थी? आपका जो साइक्लोन अम्फान आया था, आपको पता होगा बे ऑफ बंगाल में, वहाँ से वेस्टर्ली विंड्स जो हैं बहुत डेवलप हुई और आपके ये स्वार्म जो थे आपके इसके इंसेक्ट के, उनको काफ़ी स्पीड मिल गई और वो आपके ईस्टवर्ड डायरेक्शन में आने लगे क्योंकि वेस्टर्ली फ्लो कर रही थी। राजस्थान में इस टाइम पे कोई क्रॉप थी नहीं, तो ये जो है ईस्टवर्ड मूव करने लगे और आपके ग्रीन स्पेसेस में जाने लगे। इनफैक्ट Jaipur में देखिए कुछ पार्क्स में जाने लगे ना, क्योंकि इनको ग्रीन स्पेस चाहिए था Jaipur के पार्क में, या Nagpur का पता ही आपको ऑरेंज होता है, तो Nagpur के जो ऑरेंज के ऑर्चर्ड हैं, जो मतलब फलों की खेती की जाती है ऑरेंज की, वहाँ पहुँच के ये ऑरेंज खाने लगे। अब हमें नसीब नहीं होता ऑरेंज, ये खा रहे हैं।
अब पढ़ेंगे कि इंडियन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, कौन सी ऐसी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो locust attack से डील करती है और हमें जो है संभालती है। देखिए India का एक locust control and research scheme है और उसको इंप्लीमेंट कौन करता है, उसको इंप्लीमेंट करता है लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग शॉर्ट में आज से एल डब्ल्यू ओ बोलेंगे। लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन आपके India का locust control and research scheme को इंप्लीमेंट करता है ग्राउंड पे। तो ये कब बना था, आपको पता है कि हिस्टोरिकल प्रॉब्लम है लोकस्ट का, तो इसको अंग्रेजों ने ही 1939 में बना दिया था। बाद में जो है इसका अमलगमेशन कर दिया गया था 1946 में, किसके साथ, आज़ादी के ही पहले, directorate of plant protection quarantine and storage. ये जो directorate of plant protection quarantine and storage होता है उसको हम लोग शॉर्ट में पीपीक्यूएस बोलते हैं। ये आपके मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर आता है। तो फिर से ऊपर से नीचे बोल दूं, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर है directorate of plant protection quarantine and storage, और उसके अंदर एक ये बॉडी है लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन, जो कि ग्राउंड पे locust control and research scheme को इंप्लीमेंट करती है। ये जो बना था लोकस्ट वार्निंग ऑर्गेनाइजेशन, ये बना था 1939 में, और ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर या plant protection quarantine and storage के अंदर कब आया, 1946 में। अब ये पढ़ते हैं कि आगे क्या होने वाला है और इसके सॉल्यूशन क्या है। देखिए आगे क्या है, अभी आपका मानसून आने वाला है। जैसे मानसून से जो है मौसम गीला होगा तो ये ऑलमोस्ट एक फीमेल जो होती है अडल्ट फीमेल इसके लोकस्ट की, 80 to 90 eggs thrice in her 3 months life cycle जो होता है, 3 महीने के लिए जिंदा रहते हैं, उसमें 80 टू 90 एग्स ये थ्राइस देते हैं। तो अगर आपने इनको कंट्रोल नहीं किया तो एक्सपोनेंशियली ग्रो होंगे और 40 टू 80 मिलियन लोकस्ट जो है पर स्क्वायर किलोमीटर पे फैल जाएंगे। और जैसे ही आपका मानसून आएगा और ये बहुत ज़्यादा एग ले करेंगे और जो है इनकी ब्रीडिंग होगी 2 मंथ के लिए मानसून के अराउंड, और जो इनका न्यूअर जनरेशन है तब डेवलप होगा जब आपकी खरीफ की क्रॉप आएगी और उसको वो बर्बाद कर सकते हैं। तो सॉल्यूशन क्या है कि जो ब्रीडिंग फेज है उसी टाइम पे जो है आप इन पे इंसेक्टिसाइड डाल दो। गवर्नमेंट ने दिया है और बाहर कंपनी से मंगवा रही है यूनाइटेड किंगडम से ढेर सारे इंसेक्टिसाइड की ऐसे मशीन, और आप उसी टाइम उस पर जो है इंसेक्टिसाइड डाल दो। ये जो मशीन देख रहे हैं ये तो अब नॉर्मल है, लेकिन गवर्नमेंट जो मशीन प्रोवाइड करती है वो बहुत बड़ी है। India के पास ऑलरेडी ऐसे जो 50 मशीन्स हैं और हम यूके से जो है और 60 मशीन मंगवा रहे हैं। करते क्या है कि जो लोकस्ट होता है उसका रात में जो रेस्टिंग प्लेस होता है वो क्रॉप नहीं होता, ट्री वगैरह पे होता है। आप देख रहे हैं ना यहाँ पे ट्री वगैरह पे होता है, ये रात में होता है। तो आप ट्री पे छिड़काव कर दो। आपका जो एल डब्ल्यू ओ है उसने ऑलरेडी राजस्थान में देखिए इक्कीस हज़ार छः सौ पचहत्तर करोड़, सॉरी 21,675 हेक्टेयर की एरिया पे स्प्रे किया हुआ है और गुजरात में भी किया हुआ है। और एक विशेषज्ञ हैं गुर्जर, उनका कहना है कि कंट्री में ऑलरेडी ऐसे 50 मशीन है, यूनाइटेड किंगडम से हम लोग एक्स्ट्रा 60 मशीन जो है मंगवा रहे हैं। साथ ही साथ ये भी बोल रहे हैं कि ड्रोन से भी जो हम लोग इन चीज़ों को इंसेक्टिसाइड को स्प्रे करेंगे। ये इंसेक्ट है तो इंसेक्टिसाइड ही लगेगा। लेकिन एक खुशखबरी भी है कि जैसे ही आपका मानसून आएगा तो ब्रीडिंग तो होगी, लेकिन विंड का जो है, विंड जो है उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा साउथ वेस्ट मानसून के कारण, और आपके जो ईस्ट में सारे जा रहे थे आपके ये लोकस्ट, वो फिर से वेस्टवर्ड मूव करने लगेंगे। तो पहले राजस्थान जाएंगे, फिर उधर Pakistan वगैरह चले जाएंगे, वहां जाके सिमट जाएंगे, ईस्टवर्ड मूव नहीं करेंगे। ये तो देखिए इंसेक्टिसाइड वगैरह का सॉल्यूशन है। अभी जब गुड़गांव में सुबह सुबह ये आए लोकस्ट, तो गवर्नमेंट ने ये बोला लोगों को कि आप जो है नॉइज करिए, हल्ला करिए। क्यों? ये आप देख रहे हैं औरत को, ये जो है औरत यहाँ की राजस्थान की है, सरसों के खेत last year जब अटैक हुआ तो उस समय की बात है, या कहें कि फेब मार्च की सरसों की जो खेत है मस्टर्ड की, उस टाइम की बात है। ये आप देखिए थाली बजा रही है। लोकस्ट को जब आप बहुत ज़्यादा नॉइज़ देते हो ना तो वो थोड़े डर जाते हैं, लेकिन आप कितनी थालियाँ बजाओगे? थालियाँ बजाने में तो India के लोग एक्सपर्ट हैं, लेकिन क्या करते हैं आपको पता ही है, नहीं बताऊंगा ज़्यादा आपको, तो अंडरस्टैंडिंग है ही। तो ये सब कुछ लोकल सॉल्यूशन है, थालियाँ वगैरह बजा लो और जो है, लेकिन जो अच्छा सॉल्यूशन है वो इंसेक्टिसाइड स्प्रे करना है, और ये ड्रोन से किया जाए तो और अच्छा होगा, लोगों को भी हेल्थ पे खतरा नहीं होगा। तो ये सारे इसके सॉल्यूशन हैं। और जो ब्रीडिंग प्लेस है वहीं पे इंसेक्टिसाइड डाल दो, वो सबसे अच्छा जो है मतलब अर्ली स्टेज सॉल्यूशन है वो। अब ये क्वेश्चन बनता है कि 80 साल हो गए इस अटैक को, जो मैं आपको पहले बताया था 1926 अराउंड 80 ईयर्स हो गए, तो आज तक ये चेन क्यों ब्रोक नहीं हुआ, मतलब ब्रेक क्यों नहीं हुआ, लोकस्ट का अटैक हमने क्यों नहीं रोका, बीच में ब्रीडिंग ग्राउंड जो था उसको क्यों नहीं रोका? देखिए India की प्रॉब्लम नहीं है बस, 30 कंट्रीज हैं और वो भी 4 रीजन में है जहाँ की कॉन्टिनेंट के, वहाँ पे एरिड क्लाइमेट है India के अराउंड, और वहाँ बहुत ज़्यादा डेजर्ट है, वहाँ पे आइडियल ब्रीडिंग ग्राउंड है लोकस्ट के लिए। आप सऊदी अरब का जो है पेनिनसुला चले जाइए, या फिर आपका ईस्ट अफ्रीका चले जाइए, है ना, जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका है, वहाँ पे इनका ब्रीडिंग ग्राउंड है। अब वहाँ की चीज़ें आप कैसे कंट्रोल करोगे? वो कंट्रीज़ कई बार लैक्स हैं, वो नहीं ध्यान देती। इनफैक्ट India में जब भी आता तो Pakistan से ही आता है, है ना, और Pakistan में कहाँ से आता है? मिडिल ईस्ट से आता है। जो मेडिटेरेनियन का एरिया है ना, वो लोकस्ट के लिए एक आइडल आइडियल ब्रीडिंग ग्राउंड है। वो पूरा जो एरिया है वहाँ पे ऐसी बारिश होती है, ऐसा डेजर्ट है कि वो बहुत ज़्यादा ब्रीड करते हैं, उसके बाद जो है India में आ जाते हैं। तो कुछ और सॉल्यूशन नहीं निकला तो आप वो कर सकते हो जो राजस्थान के एक फार्मर ने किया। उसने देखा कि उसके सारे क्रॉप जो है लोकस्ट ने बर्बाद कर दी। तो ये इमेज जो एक वीडियो आया था, वहाँ से मैंने एक इमेज लिया हुआ, तो थोड़ा आपको क्लियर नहीं दिखेगा। उसने क्या किया, एक छोटा सा टॉय का ये बनाया है ना, कार्ट बनाया है ना, हल बनाया, राइट। और देखिए ऐसे इसको हल को जोड़ दिया, और ये नीचे जो आप देख रहे हो वो एक लोकस्ट है, उसको लगा दिया और जो है उसको धागे वगैरह से बांध दिया और उसको बोला कि भाई तुमने मेरी खेत की बर्बादी कर दी, अब तुम ही मेरा जो है खेत जो तो तुम ही जो यहाँ पे प्लॉविंग करो, तुम ही संभालो। तो आप ये भी सॉल्यूशन निकाल सकते हो। तो सारा यही डिस्कशन था। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट करें, सब्सक्राइब करें।